गुड मॉर्निंग बच्चों, कैसे हैं? उम्मीद है बहुत अच्छे होंगे और बने रहिएगा हमारे अपने चैनल के साथ r p public school Jogither. और प्यारे बच्चों देखिए, इस समय मौसम चल रहा है बहुत ख़राब। आप देख रहे हैं कि बहुत सारा बुखार, वायरल बुखार और डेंगू, मलेरिया, टाइफाइड, बहुत सारे इस तरह के इस समय जो अस्पताल में भरे हुए हैं। इसलिए प्यारे बच्चों, हमें बहुत ही अपने आप को सावधान रखना है, सफाई रखना है, स्वस्थ रखना है। जितना आप सफाई रहेंगे, स्वस्थ रहेंगे और स्वच्छ और स्वस्थ रहेंगे, उतना ही हमें अच्छा रहेगा हमारे स्वास्थ्य के लिए। तो प्यारे बच्चों, इसी क्रम में आज हम आपको समझाने के लिए आए हैं, श्वास और सुनाने के लिए आए हैं, पढ़ाने के लिए आए हैं बहुत ही सुंदर सा चैप्टर। क्लास तो छोटा है लेकिन इसकी बातें इस चैप्टर में है ना बहुत काम की हैं, सभी के काम की हैं, बड़ों के, छोटों के, बूढ़ों के। बूढ़ों के एक बार को ना हो सकते हैं क्योंकि बूढ़ों के कभी कभी होता है ना, जो दांत होते हैं वो निकल जाते हैं ना बुढ़ापे की वजह से, लेकिन कहीं फिर भी कहीं ना कहीं काम में आने वाली बातें हैं सभी के। तो बहुत ध्यान से समझना है और लोगों को भी इसका फ़ायदा पहुंचाना है वीडियो शेयर करके। तो बने रहो हमारे साथ। और हम आप आज आपको बताने वाले हैं दांत और उनकी देखभाल। क्लास सेकंड का चैप्टर है कहने के लिए, लेकिन बहुत अच्छी बातें इसमें बताई गई हैं। तो पाठ का नाम है दांत और उनकी देखभाल। तो आज हम आपको बताएंगे कि दांत कितने कीमती होते हैं मनुष्य के लिए, उनकी देखभाल हमें कैसे करनी चाहिए, अगर दांत ना हो तो किन दिक्कतों का सामना करना पड़ता है हमें, अगर दांतों में कौन कौन सी बीमारियां लगती हैं, उनका इलाज कैसे हो सकता है, क्या हमें सावधानी बरतनी चाहिए, ये सारी बातें हम आपसे डिस्कस करने वाले हैं इस चैप्टर के माध्यम से। तो इसलिए आज आपसे हम एक गुजारिश करते हैं कि पूरी वीडियो ध्यान से देखना और समझना कि हमें दांतों को कैसे हमने सुरक्षित रखना है, चमचमाते रखना है और मजबूत रखना है, जिससे हमें हर चीज़ का स्वाद मिल सके। देखो, जो चीज़ नहीं होती ना तब उसकी कीमत पता लगती है, जब तक है तब तक कदर नहीं करते हैं, जब नहीं होती है तब उसकी वैल्यू पता लगती है कि काश हमारे पास वो चीज़ होती तो हम ऐसा करते, हम वैसा करते। तो प्यारे दोस्तों, बच्चों, दांत हमारे लिए बहुत कीमती है हमारे जीवन के लिए। अगर दांत नहीं होंगे तो आप बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिनको आप आनंद नहीं, नहीं ले सकते, जिनका स्वाद नहीं ले सकते, जिनको काट के उनका मज़ा नहीं ले सकते। बहुत सारे ऐसे फल हैं, बहुत सारे ऐसे व्यंजन हैं, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो बिना दांतों के कब्जे में नहीं आती हैं, है ना। तो दांतों को मजबूत रखना पड़ेगा और दांत बहुत लंबे समय तक, बहुत उम्र तक कैसे मजबूत रहें, इसका भी हम आपको कुछ उपाय बताएंगे इस चैप्टर के माध्यम से प्यारे बच्चों। तो आज हम आपको पढ़ाते हैं दांत और उनकी देखभाल कैसे करते हैं इसके बारे में। तो आइए पढ़ लेते हैं ये किताब, बहुत ही सुंदर चैप्टर है, बने रहेगा लगातार हमारे साथ। आइए पढ़ते हैं किताब। दोस्तों, तो शुरू करते हैं सिलसिला इस चैप्टर का जो हमने बताया था कि दांत और उनकी देखभाल। आइए आप बता दें कि बुक का नाम है विज्ञान जगत और क्लास थर्ड की किताब है ये बच्चों। देखो, छोटी किताब है लेकिन जो चैप्टर है ना, इसमें जो पाठ के बारे में हम बता रहे थे अभी कि दांत और उनकी देखभाल, कि दांत कितने कीमती हैं, कितनी इनकी हमें कैसे देखरेख करनी चाहिए, बहुत ही महत्वपूर्ण, बहुत ही अच्छा चैप्टर है, बहुत कुछ सिखाने वाला है ये। तो आइए शुरू करते हैं। आज ये पाठ आपको पढ़ाते हैं। जिन बच्चों के पास ये बुक है कृपया वहीं पर खोल के बैठ जाइए और हमारे साथ साथ देखो पढ़ने का प्रयास करेंगे, समझेंगे।
और इसके अंदर क्या है उसको समझने का प्रयास करेंगे और अपने जीवन में अपनाने का भी कोशिश करेंगे, जिससे हमारे दांत हमेशा अच्छे बने रहें और मजबूत बने रहें, चमचमाते रहें और हम हमेशा मुस्कुराते रहें। तो आइए शुरू करते हैं बच्चों ये चैप्टर। पाठ नंबर पाठ नंबर है नाइन, यानी कि नौ। पाठ का नाम है दांत और उनकी देखभाल। यानी कि हमारे दांत कैसे होने चाहिए, उनकी हमें देखभाल कैसे करने चाहिए, ये सब आपको समझाएंगे। तो प्यारे बच्चों शुरू करते हैं इस पाठ को पढ़ना और समझते चलते हैं साथ साथ दांतों के क्या काम हैं, कितने प्रकार के होते हैं, वो सारी बातें। तो शुरू करते हैं, आइए। देखो लिखा है बच्चों, दांत हमारे शरीर के अत्यधिक महत्वपूर्ण भाग हैं। हकीकत बात है, दांत बहुत ही महत्वपूर्ण भाग होते हैं कि दांत ना हो तो समझ लो हमारा जो सामने का जो चेहरा है, जो खूबसूरती है एक तरह से कहा जाए, आधी रह जाती है चेहरे की। हम शारीरिक वृद्धि के लिए तथा स्वस्थ शरीर के लिए भोजन करते हैं। यानी कि अगर हम भोजन नहीं करेंगे हमारा शरीर वृद्धि नहीं करेगा, बढ़ेगा नहीं, स्वस्थ नहीं रहेंगे। और आगे लिखा है देखो, भोजन हम चबाकर तथा काट कर खाते हैं। अब चबाकर काट कर खाने का जो काम है वो तो आप समझ रहे होंगे किसका है। भोजन को काटने चबाने का कार्य दांत करते हैं। दांतों के बिना हम केवल तरल पदार्थ पी सकते हैं। अगर दांत नहीं होंगे तो जो पेय पदार्थ हैं जैसे कि दलिया है, बहुत पतली मूंग की दाल है, या फिर कोई रस है, शरबत है, पानी है, दूध है, ये ले सकते हैं। केवल जो काटने वाली चीज़ें हैं, ठोस पदार्थ हैं, लिखा हुआ है वो ठोस पदार्थ खा नहीं सकते। यानी कि रोटी है, कोई फल है या कुछ और चीज़ है जिसको हम काट कर खाते हैं, वो शायद उसका हम आनंद नहीं ले सकते। तो प्यारे बच्चों, इसलिए दांतों के बारे में आज सीख रहे हैं। देखो लिखा है, अगली जो हेडिंग पड़ी हुई है, दांतों के कार्य। ये दांत किस किस काम में आते हैं, क्या क्या कार्य करते हैं हमारे शरीर के लिए, वो आज समझेंगे। लिखा है देखो, दांत हमारे चेहरे को आकृति प्रदान करते हैं। अगर दांत ना हो तो चेहरा होता है सामने का ना पोपला सा लगता है, जैसे बूढ़े लोगों का ना पुलपुला सा चेहरा वैसा लगता है, सुंदरता चली जाती है। दांत वाले व्यक्ति का चेहरा भरा हुआ और सुंदर लगता है। अक्सर बूढ़े व्यक्ति के दांत टूट जाते हैं और चेहरा पोपला हो जाता है। तो मैंने बताया था, वही बात लिखी है इसमें, पोपला हो जाता है। दांत बोलने में भी हमारी सहायता करते हैं। जैसे दांत नहीं होता ना, अगर वो वो लोग कुछ गाना गाते हैं, बोलते हैं ना, उनका आधे अक्षर समझ में आते हैं, आधे नहीं आते। उनकी जो मुंह की हवा होती है बोलते समय वो एकदम बाहर निकल जाती है। तो दांत उनको रोकने का काम करते हैं, जैसे हमारे जो शब्द हैं स्पष्ट निकलते हैं मुँह से। दांत उन शब्दों को स्पष्ट बोलने में आवश्यक हैं जो दंत अक्षरों से मिलकर बने होते हैं। कुछ अक्षर हैं जो दांतों से जीभ लगती है तब बोले जाते हैं। अगर दांत नहीं होंगे तो वो अक्षर बोलने में दिक्कत होगी, साफ नहीं आएंगे। बिना दांत वाले लोगों द्वारा बोले गए शब्दों को समझना कठिन होता है, समझ नहीं पाते कि इन्होंने बोला क्या।
अब देखिए, ये तो हो गए दांतों का काम। अब दांत कितने तरह के होते हैं, कितने प्रकार के होते हैं, वो भी हम समझ लेते हैं साथ साथ। तो लिखा है बच्चों देखो, दांतों के प्रकार, दांत कितने प्रकार के होते हैं। अभी तक कुछ लोगों ने पता नहीं होगा दांतों के भी प्रकार होते हैं। कोई लोग सोचते हैं कि दांत दुइया होते हैं, बड़े सामने के दांत और दाढ़े जो अंदर के चबाने के दांत होते हैं, लेकिन इसमें देखो तीन तरह के दांत बताए हैं। कहीं कहीं चार प्रकार के दांत बताए जाते हैं। जो लोग बड़े क्लास के विज्ञान पढ़ते होंगे उनको सबको पता होगा। तो नंबर एक है काटने वाले दांत, नंबर तीन फाड़ने वाले दांत और नंबर तीन पीसने वाले दांत। अब देखो काटने वाले दांत कौन से होते हैं, उनका काम क्या है, कैसे कहाँ पर लगे होते हैं, वो समझ आते हैं आपके लिए। तो काटने वाले दांत पतले, चपटे तथा किनारों पर से तेज धार वाले होते हैं। तेज धार यानी कि जैसे कि ना चा काटने वाला जो औजार होता है, चाकू है, हंसिया है वगैरह, तो या कुल्हाड़ी टाइप के होते हैं, तो आगे का पतला भाग होता है काटने के लिए। ऐसे दांतों का भी वैसा आकार होता है काटने वाले दांतों का। ये जबड़े के सामने वाले भाग में होते हैं, यानी हम जो हम दांत जब हंसते हैं तो जो सामने के दांत दिखते हैं वही होते हैं, जिनको हम कृंतक दांत भी कहते हैं, काटने वाले दांत। इनकी संख्या ऊपर और नीचे के जबड़ों में चार चार होती है। इनके सामने के दांत वो चार चार होंगे, किसी किसी के हो सकता है कम भी हों, तो उन्हें हम काटने वाले दांत कहते हैं। फिर लिखा है फाड़ने वाले दांत। अब फाड़ने वाले दांत उनके बराबर में जो कौन नुकीले दांत होते हैं उनको फाड़ने वाले दांत कहते हैं। जैसे गन्ना खा खाया होगा आपने, तो गन्ना तो सामने से नहीं फाड़ते हैं आप, साइड से चीरते हैं। देखा होगा आपने, गन्ना साइड से चीरते हैं, यानी थोड़ा अंदर भी बिल्कुल नहीं, थोड़ा साइड से। तो फाड़ने वाले दांत किनारों पर से लंबे और नुकीले होते हैं। ये काटने वाले दांतों के दोनों ओर होते हैं। ये चीरने फाड़ने का काम करते हैं। ऊपर नीचे के जबड़ों में इनकी संख्या चार होती है, यानी कि दो नीचे और दो ऊपर। ये तो होगा फाड़ने वाले दांत। अब देखो पीसने वाले दांत, ये तो आपको अच्छी तरह पता होगा, जिन्हें हम दाढ़ कहते हैं, दाढ़ है ना, कहते हैं गुस्से में दाढ़ें निकाल दूंगा तेरी, है कहते हैं ना। तो इस तरह से वो दाढ़ें जो अंदर होती है ना, जो चबाते हैं जिनसे भोजन, वो होती हैं पीसने वाले दांत। ये दांत भोजन को अच्छी तरह से पीस देते हैं। ये चौड़े, चपटे और मजबूत होते हैं। ये दोनों जबड़ों के अंतिम किनारों पर होते हैं। ये देखो चित्र भी दिया हुआ है, अंदर दिख रहा है, ये ये दाढ़ें हैं, ये ये सामने के हैं, ये काटने वाले हैं, और साइड से नुकीले दांत यहाँ पे होते हैं, ये ये वाले, ये होते हैं चीरने और फाड़ने वाले दांत। तो ये तो होगा दांत। अब देखो दांत के बारे में बता दें कि दांत स्थायी होते हैं कि अस्थायी होते हैं। तो प्यारे बच्चों आपने देखा होगा कि दांत कुछ तो स्थायी होते हैं और कुछ अस्थायी होते हैं, यानी कि दूध के दांत कहते हैं ना, दूध के दांत तो खड़ गए, तो वो अस्थायी दांत माने जाते हैं। तो देखो इसमें लिखा हुआ है, लिखा है अस्थायी दांत। अब देखो अस्थायी कौन से होते हैं, देखो लिखा है नवजात। नवजात में होता है जो बच्चा जन्म लेता है उसको नवजात कहते हैं, छोटा सा बच्चा।
नवजात शिशुओं के दांत नहीं होते। छः से सात महीने के होते होते बच्चों के दांत निकलने शुरू हो जाते हैं। अब देखो प्रकृति कितनी, प्रकृति के बारे में क्या कहा जाए कि हम आप उसके बारे में कुछ कोशिश जानने बहुत करते हैं, लेकिन उतनी गहराई में नहीं जा सकते। कितनी, कितना सार और कितना रहस्य प्रकृति में छिपा हुआ है। अब देखो बच्चे के अगर बचपन से ही दांत होंगे तो कितनी दिक्कत होगी उसको, है ना। इसलिए देखो उसकी आंतें जो होती हैं वो कुछ ठोस पदार्थ पचाने के लायक नहीं होती, वो केवल तरल पदार्थ ही पचा पाती हैं, माँ का दूध जैसे, ये हल्का फुल्का कोई रस टाइप का है। इसलिए ईश्वर की महिमा देखिए आप कि उसके दांत होते ही नहीं हैं जिससे कि वो कुछ खा पाए। जब उसकी आंतें हल्का हल्का पचाने के लायक होती हैं तब इसके दांत उगना स्टार्ट हो जाते हैं, शुरू हो जाते हैं छः सात महीने। तभी तो कहते हैं ना हम, हमारे ग्रंथों में और लिखा हुआ है कि छः महीने के बाद अन्नप्राशन संस्कार, एक संस्कार होते हैं सोलह संस्कार, उसमें एक अन्नप्राशन संस्कार भी होता है। तो अन्नप्राशन का मतलब होता है पहली बार जब बच्चे का कहते हैं चटनो है ना, चटना कराना, चटना, उसी को अन्नप्राशन कहते हैं। तो बच्चा जब छः महीने का हो जाता है उसके बाद ही अन्नप्राशन होता है उसका। लेकिन आपका आजकल तो ये सब हम लोग भूल चुके हैं, पाश्चात्य संस्कृति को अपनाते अपनाते सब भूल गए अपनी संस्कृति, इसलिए हमें ज़्यादा दिक्कतें हो रही हैं, परेशानियाँ आ रही हैं, बीमारियाँ हो रही हैं। अगर आज भी हम अपनी संस्कृति पर आ जाए तो शायद कहीं हद तक सहूलियत में आ जाएंगे और परेशानी बच सकते हैं। तो छः महीने के बाद इसलिए बच्चे के दांत छः महीने में उगना स्टार्ट होते हैं। किसी आंत जो होती है बच्चे की वो छः महीने के बाद कुछ हजम करने के लायक बन पाती है, मजबूत हो पाती है। तो प्यारे बच्चे शुरू करते हैं। देखिए लिखा है छः से सात महीने का होते होते बच्चों के दांत निकलने शुरू हो जाते हैं। बच्चों के दांत निकलने पर वह ठोस भोजन खाने योग्य हो जाते हैं। यानी दांत निकल जाते हैं, हल्के हल्के हम उनको चावल खिला देते हैं, कभी दलिया खिला दिया, कभी कुछ खिला दिया, इस तरह से। दो वर्ष की आयु के बच्चों के मुंह में बीस दांत निकल आते हैं। दो वर्ष के बच्चे होते हैं तब तक बीस दांत हो जाते हैं। इन्हें दूध के दांत कहते हैं। बच्चों के पाँच वर्ष की आयु तक दांत निकलते रहते हैं। जब बच्चा पाँच छः साल का होता है तब तक बच्चों के दांत निकलते रहते हैं। फिर छः वर्ष की आयु से बच्चों के दूध के दांत गिरने लगते हैं। जब पाँच छः साल तक निकलते हैं उसके बाद दांत वही गिरना स्टार्ट होते हैं, यानी कि अपने आप निकलने लगते हैं, उखड़ जाते हैं। इसलिए इन्हें अस्थायी दांत भी कहते हैं। यानी कि जो पहले दांत जमते हैं यानी उगते हैं वो उखड़ जाते हैं, उनके बाद में जो जमते हैं यानी कि दांत उगते हैं बच्चों के मुंह में, हम हम लोग के मुंह में, तो वो दांत स्थायी रहते हैं, आजीवन हमारे साथ रहते हैं। लेकिन बुढ़ापे में शायद वो भी जाके अगर उनकी देख रेख ना की जाए तो जल्दी उखड़ जाते हैं। चलिए आगे क्या लिखा है पढ़ते हैं। फिर लिखा है देखो स्थायी दांत। अब स्थायी दांत कौन से होते हैं देखिए, अस्थायी दांत गिरने के बाद उनके स्थान पर नए दांत निकलने लगते हैं। यानी कि जो दूध के दांत होते हैं उनको उखड़ने के बाद नए दांत उनके जगह पर आते हैं। ये स्थायी दांत कहलाते हैं क्योंकि ये गिरते नहीं जल्दी। पच्चीस वर्ष की आयु तक मुंह में अधिकतम बत्तीस दांत निकल आते हैं। यानी कि पच्चीस साल तक नए दांत निकलते रहते हैं। कभी कभी कहते हैं बहुत बाद में काफ़ी उम्र के बच्चे हो जाते हैं तब उनके दांत पीछे निकलते हैं, दाढ़े बहुत दुख बहुत दर्द करती हैं। वो कहते हैं अकल की दाढ़ निकल रही है, अकल की दाढ़, वो लास्ट में निकलते जाके बाद में।
ये तो हो गए दांतों के प्रकार के, दांत कितने प्रकार के होते हैं, दांतों की हमें दांत कैसे होते हैं, स्थायी अस्थायी कौन कौन से होते हैं, ये सब। अब देखो दांतों की कैसे रोग होते हैं और दांतों को कैसे हमें देखभाल करनी चाहिए, वो सारी बातें हम समझ लेंगे। ये बहुत महत्वपूर्ण भाग है इस चैप्टर का। तो देखो हेडिंग लिखा है दंतक्षय। दंतक्षय का मतलब होता है दांतों का गिरना, यानी कि दांत कैसे बीच में ही गिर जाते हैं, दांत उम्र से पहले ही गिरने लगते हैं, उनमें क्या क्या रोग लग जाते हैं, कैसे करके रोग को दूर किया जा सकता है, वो सब बातें इसमें हम पढ़ेंगे। तो प्यारे बच्चों लिखा है देखो हमारे दांत मसूड़ों से निकल, मसूड़ों में से निकलते हैं, मसूड़े हमारे दांतों को सहारा देते हैं। जब हम कुछ भी खाते हैं तो उसके कुछ कण हमारे मुंह में रह जाते हैं, यानी फंस जाते हैं दांतों में। कुछ कीटाणु स्टार्च और शक्कर वाले भोजन में तेज़ी से बढ़ते हैं, यानी जो शक्कर वाले जो मीठा जो भोजन होता है हम लोग खाते हैं, कोई मिठाई उठाई कुछ भी मीठी चीज़ें या कोई फल वगैरह, तो उनके अगर कुछ कण हमारे दांतों में रह जाएँ तो उनमें जल्दी कीटाणु लगने का भय रहता है। इसलिए हम लोग समझाते हैं बच्चों को, सभी बड़े बताते हैं कि भाई कुछ भी खाओ तो तुरंत हमें कुल्ला कर लेना चाहिए मुंह से, मुंह में पानी से, और कम से कम दिन में दो बार ब्रश करना चाहिए, सुबह और शाम। ये कीटाणु अम्ल उत्पन्न करने वाले होते हैं। अम्ल का मतलब एक से तेजाब या खट्टी चीज़ होती है, वो अम्ल कहलाते हैं, वो बनाते हैं ये। इनके द्वारा उत्पन्न अम्ल से हमारे दांत तथा मसूड़े गलने लगते हैं। अब देखो किसी किसी दांतों में एक पीली पीली परत सी जम जाती है अंदर साइड में या साइड साइडों में, वो छूटती नहीं है कभी कभी, वो इसी वजह से होती है, उसे अंदर अंदर दांत गलने लगते हैं। इनके प्रभाव से दांत पहले पीले होते हैं, फिर काले। दांतों में धीरे धीरे गड्ढे होने लगते हैं, फिर उनमें दुर्गंध आने लगती है, यानी कि बदबू आने लगती है। दांतों में सड़न पैदा होने से उनमें दर्द भी रहने लगता है। ये दर्द बहुत तेज और असहनीय होता है। दांत खराब होने से मसूड़े गलने लगते हैं, फिर दांत गिरने लगते हैं। दांतों का गिरना ही दंतक्षय कहलाता है। तो इसलिए आपने देखा होगा कुछ लोग कहते हैं हमारे दांत दाढ़ में कीड़ा लग गया, हमारे दांत में कीड़ा लग गया, कि हमें पायरिया हो गया। पायरिया के रोग का नाम है दांतों में होता है, कि हमें बादी हो गई। इस तरह के बहुत सारे रोग हैं जो दांतों को गिरने का, दंतक्षय का कारण होते हैं। अब इसको हमें कैसे रोकना है, कैसे इन चीज़ों से दूर रहना है, उसके भी कुछ उपाय इसमें बताए गए हैं। तो ये हम अब समझेंगे देखभाल हमें दांतों की कैसे करनी है अगर हम लंबी उम्र तक दांतों से भोज्य पदार्थों का आनंद लेना चाहते हैं तो। तो अगला हेडिंग बच्चों देखो, दांतों की देखभाल। अब दांतों की हम देखभाल कैसे करें, ये भी इसमें उपाय बताया गया है। बहुत ही सुंदर बातें इसमें बताई गई हैं, हमारे काम की बातें हैं। तो देखो लिखा है, केवल अस्थाई यानी कि दूध के दांत गिरने पर स्थायी दांत आते हैं। अगर स्थायी दांत गिर गए दोबारा दांत नहीं निकलता, या तो हम अलग से लगवाएं कोई मसाले का या कोई दूसरा, वरना स्थायी दांत जब आ जाते हैं, अगर वो निकल गया, टूट गया, किस तरह से गिर गया, तो वो दांत दोबारा उगते नहीं हैं।
किंतु यदि स्थायी दांत गिर जाते हैं तो फिर दांत नहीं निकलते हैं। दंतक्षय रोकने के लिए हमें निम्नलिखित बातों का ध्यान रखना चाहिए। यानी हमारे दांत ना गिरें, दांत हमारे अच्छे रहें, मजबूत रहें, उसके लिए हमें क्या क्या बातें याद रखनी है वो ये कुछ बिंदु इसमें दिए गए हैं, ध्यान से समझेंगे। नंबर एक लिखा है, प्रतिदिन दो बार दांतों को ब्रश करना चाहिए, एक बार सुबह और दूसरी बार रात को सोने से पहले। इससे हमारे दांतों में जो भोजन के जो कण हैं वो सब निकल जाएंगे और दांतों में सड़न पैदा नहीं होगी। नंबर दो है, भोजन करने के बाद कुल्ला अवश्य करना चाहिए। कुल्ला न करने से दांतों के बीच छोटे छोटे भोजन के कण फंसे रह जाते हैं। ये टुकड़े दांतों को हानि पहुंचाते हैं। दांतों के बीच में ये टुकड़े सड़ने लगते हैं, इससे दांतों में दर्द होने लगता है, वह मुंह से बदबू आने लगती है। इसलिए कुछ बच्चे भी होते हैं कि रोटी खाई, खाना खाया और ऐसे ही खेलने में लग गए। तो प्यारे बच्चों, हमें याद रखना है कि खाना खाने के या कुछ भी चीज़ खा रहे हैं, भले ही भोजन के अलावा कुछ खा रहे हैं, कोई भी कोई भी हम कोई फल खा रहे हैं, कोई बिस्किट खा रहे हैं, कोई भी नमकीन या कुछ भी खा रहे हैं, उसको खाने के तुरंत बाद हमें मुंह से पानी से मुंह को कुल्ला करना चाहिए। और अगर ब्रश नहीं हो समय तो उंगली से कम से कम हमें अपने दांतों को साफ़ कर लेना चाहिए। नंबर तीन है, मिठाई, चॉकलेट या अन्य मीठी चीज़ें अधिक नहीं खानी चाहिए। ये वस्तुएं दांतों को हानि पहुंचाती हैं। लेकिन कुछ लोगों को मिठाई बहुत पसंद होती है, मीठा बहुत पसंद होता है। तो ऐसे अपने भाई बहनों से हमें निवेदन है कि वो खाने को मना नहीं है, आप खाइए, लेकिन कुछ थोड़ा लिमिटेड खाइए, थोड़ा सीमित खाइए और खाने के तुरंत बाद हमें कुल्ला जरूर करना चाहिए, ध्यान रखना रखने वाली बात है। अगला लिखा है, दांतों को मजबूत बनाने के लिए सेब, अमरूद जैसे कड़े फल और मूली, गाजर जैसी कच्ची सब्जियां सलाद के रूप में प्रतिदिन खानी चाहिए। देखिए, पहले के लोग बताते हैं गन्ना खाया करते थे, अब तो गन्ने होते हैं लेकिन जहाँ जहाँ होते हैं वहाँ खाते हैं। गन्ने खाने चाहिए। गन्ने से एक तो दांतों को मजबूती मिलती है और दांत ऑलरेडी साफ़ होते रहते हैं। गन्ने खाने वाले के दांत कभी आपको गंदे नहीं मिलेंगे। दांतों में थोड़ी सी परेशानी होने पर तुरंत डॉक्टर को दिखाना भी चाहिए। कोई दिक्कत है, कहीं कहीं कीड़ा तो नहीं है, कोई सड़न तो नहीं है, तो हमें डॉक्टर से सलाह लेनी ज़रूरी होती है। तो ये तो रही बातें हमें दांतों की कैसे देखभाल करनी है, दांत में कौन कौन से रोग हो सकते हैं और किस तरह से हमें दांतों को सही से रखना है, कौन कौन से दांत होते हैं, कौन से अस्थायी होते हैं, कौन से अस्थायी होते हैं, वो सारी बातें हमने इसमें जानी। लेकिन कुछ याद रखने वाली बातें भी इसमें दी गई हैं, उन पर भी थोड़ा प्रकाश डाल लेते हैं जो कि हमारे जीवन में बहुत काम आने वाली हैं। कुछ बिंदु हैं, इनको ध्यान से समझेंगे। देखिए, दांत हमारे चेहरे की आकृति देते हैं। अगर दांत नहीं होंगे तो हमारा चेहरा अच्छा नहीं लगेगा। दांत तीन प्रकार के होते हैं, काटने वाले, फाड़ने वाले और पीसने वाले। अगला है, नवजात शिशु के दांत नहीं होते। बच्चे का पहला दांत लगभग छः सात महीने की आयु में निकलता है। बच्चा जब पाँच छः साल का हो जाता है तब उसके दांत निकलने शुरू होते हैं।
अगला बिंदु है, दांतों का गिरना दंतक्षय कहलाता है। प्रत्येक व्यक्ति के जीवन में दो बार दांत निकलते हैं, स्थायी और अस्थायी। हमें भोजन करने के बाद कुल्ला अवश्य करना चाहिए। मिठाई, चॉकलेट या अन्य मीठी चीज़ें अधिक नहीं खानी चाहिए, इससे हमारे दांतों में रोग लगने का ज़्यादा अंदेशा रहता है, यानी कि शंका रहती है। तो ये हमने चैप्टर पढ़ा, दांत और उनकी देखभाल। हमें उम्मीद आपको अच्छे से समझ में आया होगा। इसी तरह की और भी जानकारी हम देते रहे हैं और लगातार इस चैनल के माध्यम से देते रहेंगे और आपको समझाते रहेंगे, पढ़ाते रहेंगे। इसका और भी लोगों को फ़ायदा मिले, इसलिए हम आपसे कहना चाहते हैं कि आप इस वीडियो को खूब ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, खूब देखें, लाइक भी करें, जिससे हमें उत्साह मिले कि हम और अच्छा अच्छा आपको कुछ दे पाएँ वीडियो के माध्यम से, इस चैनल के माध्यम से। तो प्यारे बच्चों, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जरूर कर लीजिएगा। चैनल का नाम है R P public school Jogither. एक हमारा दूसरा चैनल भी है इंग्लिश बाय राजीव प्रजापति, जिसमें हम कंपटीशन लेवल की इंग्लिश पढ़ाते हैं, बड़े क्लास की, छोटे क्लास की, सबकी। अगर आपको कुछ उससे चाहिए, कुछ जानकारी चाहिए तो आप उस पर विजिट कर सकते हैं। और स्वस्थ रहिएगा, बने रहिएगा और एकदम अपने दांतों को चमचमाते चमचमा कर रखिएगा, जिससे सामने वाला आपको देखे हंसते हुए तो आपको देखता रह जाए। हमारी ऐसी आपसे कामना है। अगली वीडियो तक जय हिंद, नमस्कार।